Welcome guys, JK loan job channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। पहले हम रसायन विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री का कर लेते हैं, उसके बाद फिजिक्स के क्वेश्चन हम कर लेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि ड्यूटेरियम में कितने प्रोटॉन होते हैं? How many proton are the in deuterium. आपके सामने ऑप्शन है कि वन ज़ीरो थ्री टू, चार ऑप्शन आपको दे रखे, आपको वन ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है और आपको ये मान के चलना है कि आप अपना एग्ज़ाम दे रहे हो। सो गाइज, आपने अपने ईमानदार से वन ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया होगा कि ड्यूटेरियम में कितने प्रोटॉन होते हैं। ये मान के चलो कि आपसे एग्जाम में पूछ लिया क्वेश्चन, अब आप क्या करोगे? इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका वन। कितने प्रोटॉन होते हैं? वन। नेक्स्ट, इथिलीन में कार्बन के साथ कितने बंधन जुड़े हुए होते हैं? How many bond are associate with carbon in ethylene? Five, four, three, two. बताइए कितने बंध जुड़े हुए होते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लगा दिया होगा टिक आपने। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फोर, यानी कि ऑप्शन टू। कितने बंध जुड़े हुए थे? फोर, फोर बंध जुड़े हुए होते। अगला, आंखों की बीमारी किस विटामिन की कमी के कारण होती है? Eye disease is cause by the deficiency of vitamin, vitamin C, D, B, A. हमने आपको विटामिन पूरा पढ़ा दिया है GK MCQ MK channel पर। हमने विटामिन का केमिकल नेम आपको पढ़ा दिया, उनके सोर्सेज आपको पढ़ा दिया, उनकी कमी से होने वाले रोग हमने आपको पढ़ा दिए। ऐसे कोई भी स्टेप हमने मिस नहीं किया है। तो बता दो आंसर कि आंखों की बीमारी किस विटामिन की कमी के कारण होती है। सो इसका करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन सिंपल सी बात है, ऑप्शन फोर, यानी कि विटामिन ए की कमी से। रतौंधी होती है, आपको पता है, रात में कम दिखाई देता है। फिर इसी प्रकार विटामिन बी, सी, डी, इनकी कमी से क्या होता है, सब आपको याद रखना है। और जितने भी कॉम्प्लेक्स है ना विटामिन बी के, बी वन, बी टू है ना, उनके भी याद रखने हैं। अगला, चूने के पानी का रासायनिक नाम है milk of lime in chemically. चूने के पानी का रासायनिक नाम C A H C O three, C A O H two, C S O four two H two O, C A C O three.
इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका C A O H two. Next, penicillin एक है हार्मोन, विटामिन, एंटीबायोटिक या फिर जबरनाशक। पेनिसिलिन एक है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एंटीबायोटिक है, ठीक है। किसने खोज की थी ये भी याद रखना है आपको, कब की थी ये भी याद रखना है। प्राथमिक एल्कोहल कौन सा है? Which is primary alcohol? Propane two ol, iso propyl alcohol, butane two ol, butane one ol. पता है ना आपको प्राथमिक कौन सा है, द्वितीय कौन सा है, तृतीय कौन सा है। एल्कोहल आपने पढ़ा हुआ है रसायन विज्ञान NCERT class twelfth. Primary alcohol right option is butane one ol, ठीक है, ब्यूटेन वन ओल। अगला थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं इसको। वातावरण में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाली अक्रिय गैस है। The inert gas abundantly found in atmosphere. वातावरण में प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली अक्रिय गैस आपको बतानी है। चार ऑप्शन आपके हाथ सामने हाजिर है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑर्गन। आर्गन आपने पढ़ा हुआ है। परमाणु क्रमांक कितना होता है पता है ना सबको? अब कोई बोलेंगे सत्रह, कोई बोलेंगे अठारह, बट आपको पता है तो आप बता देंगे। गैस स्थिरांक आर स्थिर होता है, यानी कि the gas constant R is constant, केवल वास्तविक गैस के लिए, केवल आदर्श गैस के लिए, आदर्श और वास्तविक गैस दोनों के लिए, न तो आदर्श गैस के लिए और न ही वास्तविक गैस के लिए। इसका राइट ऑप्शन है केवल आदर्श गैस के लिए, ओनली आइडल गैस। अगला क्वेश्चन है कि सी एच टू ओ में कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या है। The oxidation number of carbon in C H two O. Oxidation number निकालना सबको आना चाहिए। देखो पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन तो आएगा आएगा। ऑक्सीडेशन नंबर पढ़ा होगा ना आपने ट्वेल्थ में, बता दो फिर। Plus two, zero, minus two, plus four. So इसका राइट ऑप्शन है आपका ज़ीरो। अगला, वोहलर ने यूरिया उष्मा द्वारा किसे संश्लेषित किया? Wohler synthesize urea by heating. Ammonium cyanate, ammonium urate, ammonium oxalate, ferric cyanate.
बहुत अच्छा है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका अमोनियम साइनेट, अमोनियम साइनेट। निम्न में से किसका सबसे अधिक कैलोरी मान है? Which of the following has a highest calorie value? वसा, vitamin, protein, carbohydrate. Right option is fat, वसा। अगला, निम्न में से कौन सा एक अणुसंख्य गुणधर्म है? Which of the following is a colligative property? क्वथनांक, हिमांक, गलनांक, हिमांक में अवनमन। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है गाइज, इलेवन ट्वेल्व से आएंगे, बिल्कुल भी आपको नहीं घबराना है जब तक JK LOAN JOB CHANNEL आपके साथ है। अणुसंख्य गुणधर्म है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका हिमांक में अवनमन, हिमांक में अवनमन, ठीक है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। अगला, टेफ्लॉन में निम्न में से कौन सा तत्व मौजूद होता है? Which of the following element in present in Teflon? F two, I two, B R two, C L two. आपका जो चैप्टर है बहुमर बहुलक पढ़ा होगा ना आपने, पॉलीमर वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है, जैव अणु वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनते बनते हैं वहाँ से। टेफ्लॉन में निम्न में से कौन सा तत्व मौजूद होता है? इसका राइट ऑप्शन है एफ टू। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं आपके। अगला, निम्न में से कौन सी धातु कॉपर सल्फेट विलयन में कॉपर को विस्थापित करेगी? Which of the following metal will displace copper from copper sulphate? बहुत अच्छा क्वेश्चन है गाइस। अब आपको पता होना चाहिए कि कौन सी धातु अधिक क्रियाशील है, कौन सी मध्यम है और सबसे कम कौन सी है। सक्रियता श्रेणी पढ़ रखी होगी तो समझो आ गया। और ये क्वेश्चन आपकी यही नॉलेज चेक करना चाहता है कि आपको सक्रियता श्रेणी पता है कि नहीं है। ये एक क्वेश्चन में पता कर लेता है कि आपको पता है कि नहीं है। ये होता है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। कौन सी धातु कॉपर सल्फेट विलयन में कॉपर को विस्थापित करेगी? जो अधिक क्रियाशील हो, अधिक होगी वही करेगी ना, तो कौन है? फेरस, अर्जेंटम या फिर मरकरी या फिर सोना, बताइए। सक्रियता श्रेणी याद करो। राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका फेरस, क्योंकि यही अधिक अभिक्रियाशील है। देख लेना अभी भी वक्त है सक्रियता श्रेणी को, उसमें आपको दे रखा है कि धातुओं को अधिक क्रियाशील थे कम अभिक्रियाशील की ओर क्रम में जमाया हुआ। इस प्रकार धातु दे रखी है आपको मैग्नीशियम है ना, एल्यूमिनियम, जिंक, फेरस, ऐसे दे रखा होगा, कॉपर, इस तरह क्रम दे रखा होगा, उसको याद कर लेना, हर जगह काम आएगी ये आपके सक्रियता श्रेणी।
अगला, एमओ सिद्धांत के आधार पर निम्न में से किसका अस्तित्व नहीं हो सकता है? Which of the following cannot exist of the basis of the MO theory. इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एच टू। अगला, निम्न में से कौन से विलयन एमोन का उच्चतम पीएच होगा? L O H three, K two C O three, N A O H, N A four O H. निम्न में से कौन से विलयन अनमोल का उच्चतम पीएच होगा? तो right option is N A O H. Next, एक अभिक्रिया में एक्स प्लस टू वाई उत्पाद अभिक्रिया की आणविकता है one zero three two. Right option is three. अगला, बेकिंग सोडा है, फॉर्मूला सारे याद रखने हैं आपको। देखो, चाहे वो आपका बेकिंग सोडा हो, चाहे वो आपका खाने का सोडा हो, चाहे वो आपका धोने का सोडा हो, हर एक का साधारण नाम, केमिकल नेम और फॉर्मूला तो याद रखना, यही केमिस्ट्री की पहचान है। सो आपने बेकिंग सोडा को तो बता दिया होगा, खाने का सोडा जो आप यूज करते हो, sodium hydrogen carbonate N A H C O three. इसमें अगर थोड़ा सा अम्ल मिला देते तो क्या होता है, ये सी ओ टू गैस देता है। अगला, और उसको एंटासिड के रूप में भी काम में करते हैं। अगर आपको एसिडिटी हो गई तो बेकिंग सोडा खा सकते हो आप, क्योंकि इसमें सारे गुण होता है जो कि एसिडिटी को कम करता है। नायलॉन बनाने में उपयोग की जाने वाली कच्चे पदार्थ है, a raw material use in making nylon. अगर नायलॉन आपको बनाना है तो कच्चा माल क्या आएगा? इथाइलिन, मेथिल मेथाइक्राप्टॉन, ब्यूटाडाइन या फिर एडिपिक अम्ल। नायलॉन बनाने में तो इसका राइट ऑप्शन है एडिपिक अम्ल। क्या लोगे कच्चा माल? एडिपिक अम्ल। अगला क्वेश्चन, ग्रेफाइट है सुचालक, उष्मा का कुचालक, विद्युत का कुचालक, उष्मा का सुचालक। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका उष्मा का सुचालक। उष्मा का सुचालक। सर्वाधिक मीठी शर्करा है, the sweetest sugar is lactose, fructose, glucose, sucrose. सर्वाधिक मीठी शर्करा है तो इसका राइट ऑप्शन है फ्रक्टोज। फ्रक्टोज।
अगला, ओलियम का रासायनिक प्रतीक है। Oleum is chemically H two S two O seven, H two S two O eight, H two S O five, H two S O three. Oleum का रासायनिक प्रतीक बताना है आपको, पढ़ रखा है आपने तो बता दो। सो, इसका राइट ऑप्शन है H two S two O seven, याद रखना इसको, H two S two O seven, oleum बोलते हैं इसको। अगला, ब्रोमीन और के ओ एच के साथ एस्टामाइड की अभिक्रिया से होता है methyl amine, ethyl alcohol, ethyl amine या फिर इथेन। ब्रोमीन और के ओ एच के साथ एसिटाइड की अभिक्रिया से होता है, तो right option is methyl amine, methyl और एमीन, ठीक है, मेथिल एमीन। किस तत्व का आयनन एंथैल्पी सबसे कम होता है? Which element has the lowest, ये पिछली बार भी पूछा जा चुका है क्वेश्चन। क्लोरीन, फ्लोरीन, हाइड्रोजन सब कुछ यहाँ देख रहा है आपको। आयनन एंथैल्पी सबसे कम होती है वो होती है एफ आर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अभी तो बहुत ही विज्ञान के भी करने हैं ना, क्योंकि आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन चाहिए। नाइट्रोजन परमाणु में तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की वरीयता द्वारा समझाया जा सकता है। अनिश्चित सिद्धांत, हुंड का नियम, पाउली का सिद्धांत, अवभाव का सिद्धांत। तो राइट ऑप्शन क्या होगा इसका? इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हुंड का नियम। हुंड का नियम इलेवेंथ में पढ़ा होगा आपने, डी ब्रोगली भी पढ़ी होगी, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब कर लेते हैं हम भौतिक विज्ञान फिजिक्स के। अगला है आपका भौतिक विज्ञान। Which temperature the centigrade and Fahrenheit scale equal, यानी कि आपका जो कौन से टेम्परेचर पे आपका जो डिग्री सेंटीग्रेड है वो फ़ारेनहाइट है समान होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका, पहले आप बताओ, बिल्कुल माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस। इसका ध्यान रखना थोड़ा सा। किस ताप पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट स्केल एक समान होंगे? माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस। ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके। अगला, भारत में रेडियो ट्रांसमिशन के लिए किस प्रकार के मॉड्यूलेशन कार्यरत है? फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, जिनको एफएम बोलते हो आप, इसकी फुल फॉर्म होती है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन एफएम की, ठीक है। एक होता है एएम यानी कि एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, एक होता है पीएम पल्स मॉड्यूलेशन, इनमें से कोई नहीं। तो बताओ भारत में रेडियो ट्रांसमिशन के लिए किस प्रकार के मॉड्यूलेशन कार्यरत है? तो right option is amplitude modulation AM. AM आएगा, पीएम नहीं आएगा, टिक गलत जगह भी लग जाता है, ठीक है, ये वाला।
ऑनलाइन एग्जाम में तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, कहीं भी बाहर लगा सकते हो आप अगर याद आ जाए तो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अब ऑफलाइन में दिक्कत होती है। यदि सरल लोलक में धातु के गोले के स्थान पर लकड़ी का गोला लगा दिया जाए तो इसका आवर्तकाल इनमें से कोई नहीं, वही रहेगा, बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा। यदि सरल लोलक में धातु के गोले के स्थान पर लकड़ी का गोला लगा दिया जाए तो इसका आवर्तकाल क्या इफेक्ट पड़ेगा आवर्तकाल पे? वो होगा आपका वही रहेगा, कुछ प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है, वही रहेगा। अगला, यदि पृथ्वी की त्रिज्या को दो परसेंट कम कर दिया जाए तथा द्रव्यमान वही रखा जाए यानी कि स्थिर रखा जाए तो पृथ्वी की सतह पर पिंड का भार होगा वही रहेगा, इनमें से कोई नहीं, बढ़ जाएगा घट जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बन सकता है एग्जाम में। अभी सोच लिया होगा आपने, नहीं सोचा है तो सोचो, क्योंकि हमने आपसे बोला था कि एग्जाम आप दे रहे हो मानो अभी दे रहे हो अभी के अभी, तो इसका राइट ऑप्शन है बढ़ जाएगा। नेक्स्ट, यदि एक पिंड की गतिज ऊर्जा का मान उसके प्रारंभिक मान का चार गुना कर दिया जाए तो नया संवेग होगा। यदि एक पिंड की गतिज ऊर्जा का मान उसके प्रारंभिक मान का चार गुना कर दिया जाए तो नया संवेग स्थिर रहेगा, इसके प्रारंभिक मान का चार गुना हो जाएगा, इसके प्रारंभिक मान का दो गुना हो जाएगा, इसके प्रारंभिक मान का तीन गुना हो जाएगा। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? हम तो बताएंगे सही, पहले तो आपको बताना है। हम तो हर एक क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, एक को भी नहीं छोड़ेंगे, सबका आंसर बताएंगे, लेकिन पहले आप तो सिलेक्ट करो। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा इसके प्रारंभिक मान का दो गुना हो जाएगा, प्रारंभिक मान का दो गुना। नेक्स्ट, एक तनी रबर में, एक स्ट्रेंथ रबर में गतिज ऊर्जा होती है, स्थितिज ऊर्जा होती है। एग्जाम्पल पता होंगे तो आप बता देंगे होंगे गतिज ऊर्जा के एग्जाम्पल, स्थितिज ऊर्जा के एग्जाम्पल, पेशी ऊर्जा के, पेशी गति के जितने भी एग्जाम्पल हैं। तो इसका राइट ऑप्शन है स्थिति ऊर्जा अधिक होती है, ठीक है। नेक्स्ट, हाइजन की वेव थ्योरी किसकी व्याख्या नहीं कर सकती है? ध्रुवीकरण, विवर्तन, फोटो इलेक्ट्रिकल इफेक्ट, व्यतिकरण। हाइजन की वेव थ्योरी किसकी व्याख्या नहीं कर सकती है? Right option is photo electrical effect, इसकी व्याख्या नहीं कर सकती है।
किरचॉफ के प्रथम और द्वितीय नियम के संरक्षण पर आधारित है। पढ़ रखा है ना आपने किरचॉफ का नियम? ऊर्जा और आवेग, द्रव्यमान और आवेश, आवेश और ऊर्जा, इनमें से कोई नहीं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, किरचॉफ के नियम से भी क्वेश्चन बनता है गाइस। नियम सिद्धांत तो आपको सारे याद रखने हैं फिजिक्स केमिस्ट्री के। हम काफ़ी बार बोल चुके हैं कि नोटबुक में लिख लो, काफ़ी सारे आपके जितने भी नियम हैं, जितने भी सिद्धांत हैं, जितने भी फॉर्मूले हैं फिजिक्स केमिस्ट्री के, जितने भी इसके, अ, बेसिक विमाएँ हैं, इनको आप लिख सकते हो गाइस, ये आप कर सकते हो। ऐसा नहीं कि भारी चीज़ें, ये आप कर सकते हो, कोई भी कर सकता है, आप जरूर कर सकते हो इसको गाइस। एग्जाम के टाइम पे आपका फ़ायदा है क्योंकि कंपटीशन तो बहुत हाई है ना, इसलिए। तो राइट ऑप्शन is आवेश और ऊर्जा, आवेश और ऊर्जा ये होता है। किरचॉफ के प्रथम और द्वितीय नियम के संरक्षण पर आधारित है आवेश और ऊर्जा, ठीक है, ये है आधारित। अगला एडजस्ट, यदि एक बल F equal eight plus B T square के बराबर दिया जाए, जहाँ टी समय है और ए बी विमाएँ है, ए बी की विमाएँ होगी, विमाएँ आपको बतानी है, सबको आती होगी बनाने वैसे विमाएँ तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, इंटेलिजेंट स्टूडेंट हो आप। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा M L T minus three और M L T minus four. अगला, इनमें से कौन कथन सत्य है? Which of the following true. सभी टकरों में, इलेवेंथ से क्वेश्चन है, सभी टकरों में संवेग संरक्षित नहीं होता, लेकिन इलास्टिसिटी टक्कर में गतिज ऊर्जा होती है। सभी टकरों में संवेग सुरक्षित रहता है लेकिन गतिज ऊर्जा नहीं। सभी टकरों में संहति और गतिज ऊर्जा दोनों सुरक्षित रहती है। इलास्टिक टक्कर में ना तो संवेग सुरक्षित रहता है। उन्हें एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, संहति टक्कर पढ़ रखी है आपने इलेवेंथ में, मजे से पढ़ी होगी तो आज आ गया होगा आपको। दो पांच क्वेश्चन बने जाते हैं इलेवेंथ से भी। इसका राइट ऑप्शन है सभी टक्करों में संवेग सुरक्षित रहता है लेकिन गतिज ऊर्जा नहीं है। सभी टक्करों में संवेग सुरक्षित रहता है लेकिन गतिज ऊर्जा नहीं। अगला, पिंड की विकर्णी ऊर्जा के समानुपाती होती है। T square, T minus four, T four, इनमें से कोई नहीं। पिंड की विकर्ण ऊर्जा के समानुपाती होती है, तो इसका right option is T four. अगला, एक पिंड जिसका द्रव्यमान 0.1 किलोग्राम है, 0.1 सेकंड में 10 मीटर पर सेकंड के वेग से गतिमान होती है, पिंड पर लगने वाला बल है 100 न्यूटन, 10 न्यूटन या फिर 0.1 न्यूटन या फिर 0.01 न्यूटन।
इसका राइट ऑप्शन है टेन न्यूटन। अगला, एक गेंद ऊंचाई एच से फेंकी जाती है और दूसरी टू एच से, दोनों गेंदों की भूमि तक गिरने में लगा समय का अनुपात बताओ। ये भी इलेवेंथ का क्वेश्चन है और ऑप्शन है कि one ratio under two under two ratio one या फिर one ratio two two ratio one. Right option one ratio under two. एक सीधे लंबे धारावाहक चालक के कारण चुंबकीय प्रेरण की रेखाएँ हंड्रेड परसेंट चुंबकीय प्रेरण से तो क्वेश्चन आता है आता है। तार के लंबवत होती है, संकेंद्रित वृत्त तार के समांतर होती है, इनमें से कोई नहीं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा संकेंद्रित वृत्त। अगला न्यूमेरिकल है गाइस, न्यूमेरिकल आएंगे आपके। फ्री स्पेस में विद्युत चुंबकीय तरंग का वेग three multiply ten the power eight metre per second है। एक रेडियो तरंग की जिसकी तरंग दैर्ध्य वन फिफ्टी मीटर है तो आवृत्ति होगी। गाइस अगर आपका न्यूमेरिकल में आप कमज़ोर हो तो पहले थ्योरी वाली क्वेश्चन कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। न्यूमेरिकल में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है और आपको फॉर्मूले में मान भी कूट करना होता है और उसको काट पीट के आंसर लाना होता है, है ना। तो अगर आपको कमज़ोर हो आप तो पहले थ्योरी वाले क्वेश्चन कर लेना ताकि वो तो सही जाए आपके, ठीक है ना। बाकी आप अपना हिसाब देख सकते हो कि आप कितने स्मार्ट हो न्यूमेरिकल में, सबका अलग अलग वो होता है। यहाँ पर ऑप्शन दे रखे कि twenty, forty five, two, two megahertz, यहाँ पर मात्रा का अलग अलग दे रखे तो उसका ध्यान रखना थोड़ा। तो किया होगा आपने रब में, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका टू मेगाहर्ट्ज। अगला, आर त्रिज्या व एक समान रूप से आवेश क्यू से आवेशित खोखले गोले का विद्युत क्षेत्र पर विभव होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, टोल से ज़्यादा बनते हैं आपके। क्वेश्चन को देख लो, ऑप्शन देख लो, टाइम कम लगता है तो वीडियो को पॉज कर लिया करो, क्योंकि टाइम तो हम पाँच सेकंड का देंगे, फिर क्या है वीडियो लंबा जाता है ना। लगभग सबने कर लिया होगा, इसका आंसर आ गया होगा कि आर त्रिज्या व एक समान रूप से आवेश क्यू से आवेशित खोखले गोले का विद्युत क्षेत्र विभव होगा, तो राइट ऑप्शन is zero और one by four pi mu zero epsilon Q upon R, ठीक है। अगला, zero point zero one henry के zero point zero one henry के प्रेरक में फिफ्टी हर्ट्ज एसी की रिएक्टेंस होगी। One point zero four, zero point five nine, three point one four, six point two eight.
इसका राइट ऑप्शन is 3.14। अगला, एक प्रिज्म का अपवर्तन कोण ए है और प्रिज्म का अपवर्तन कोण ए पॉइंट टू है, तब न्यूनतम विचलन होगा। सो गाइज वो होगा न्यूनतम विचलन 180 डिग्री माइनस टू ए। ऐसे क्वेश्चन, ये देखो अगला क्वेश्चन फिर चुंबक से आ गया, और चुंबक से 100% क्वेश्चन आएगा आपका। लोहा जो पैरामैग्नेटिक है, डायमैग्नेटिक है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है बनता है। अगला क्वेश्चन है कि वह पदार्थ जिनमें प्रत्येक परमाणु का चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं होता है कहलाता है। चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं होता क्या कहलाता है? फेरोमैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक या फिर फेरीमैग्नेटिक यानी फिर पैरामैग्नेटिक। लोह चुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, फेरी मैग्नेटिक्स या अनुचुंबकीय। चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और ये जितने भी है ना इसको अच्छे से पढ़ लेना, क्वेश्चन बनता है यहाँ से, और एग्जाम्पल भी देख लेना, इनके काफ़ी सारे एग्जाम्पल है, जितने हो सके एग्जाम्पल याद कर लेना, क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है कि निम्न में से, अ, कौन सा लोहा चुंबक तत्व है। उदाहरण चार दे दिए जाएंगे, तीन तो उधर होंगे और एक लोहा चुंबक तत्व का होगा, तो आपको वन ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। यहाँ तो कर लिया होगा ना आपने कि चुंबकीय गुण शून्य नहीं होता है, तो किसका नहीं होता है? अनुचुंबक तत्व यानी कि पैरामैग्नेटिक्स का। अगला एडजस्ट, किसी नाभिक की, किसी नाभिक की औसत बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन का क्रम होता है eight electrovolt, eight mega electrovolt, eight kilo electrovolt या फिर एट जूल। किसी नाभिक की औसत बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन का क्रम होता है, सो वो होता है आठ मेगा इलेक्ट्रोवोल्ट। अगला यह दे रखा है कि पी वेक्टर क्यू वेक्टर के बीच का कोण होगा, P plus Q vector, P vector minus Q vector के बीच का कोण होगा, सिर्फ one eighty, nineteen, one eighty zero degree और वन एट्टी के बीच, इनमें से कोई नहीं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वेक्टर आपने पढ़ रखे हैं इलेवेंथ में, तो बता दो ना। तो इसका राइट ऑप्शन है जीरो डिग्री और वन एट्टी डिग्री के बीच। अगला, निम्न में से कौन सा गेट किसी डिजिटल सर्किट के लिए बिल्डिंग ब्लॉक के रूप में कार्य करता है? Not gate से तो हंड्रेड वन परसेंट क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड वन परसेंट हम लिख देते हैं इसको। गेटों से तो क्वेश्चन आता है आता है, और पूरा का पूरा सेमी कंडक्टर चैप्टर इंपॉर्टेंट है। सेमी कंडक्टर काफ़ी बार बोल चुके हैं हम, अर्धचालक वाला चैप्टर जिसमें आपका डायोड है, ट्रांजिस्टर है, संधारित्र है, कैपेसिटर जिसको आप बोलते हो, डायोड है, और आपका जेनर डायोड है, काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट है गाइस, टूल्स है। निम्न में से कौन सा गेट किसी डिजिटल सर्किट के लिए बिल्डिंग ब्लॉक के रूप में काम करता है? इनका याद रखना है आपको, कितना इनपुट डालेंगे कितना आउटपुट मिलेगा, इनके फॉर्मूले भी है, और कौन कौन सा गेट मिलेगा क्या बनाता है वो भी याद रखना है आपको, पूछा जाता है क्वेश्चन। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा नॉन गेट। अगला, भंवर धारा उत्पन्न होती है eddy current are produce electromagnetic brush से, ये सभी इंडक्शन करने से या फिर स्पीडोमीटर से। तो राइट ऑप्शन इज ये सभी। अगला, ध्वनि में डॉपलर इफेक्ट का कारण है प्रेक्षक की गति, हस्त्रोत की गति, हस्त्रोत और प्रेक्षक की सापेक्ष गति, इनमें से कोई नहीं। और हाँ, मॉर्निंग में जो वीडियो डाला था वो किस किसको नहीं मिला, जूलॉजी का और बॉटनी का, अच्छा वीडियो था, तीस तीस पैंतीस मिनट का, लिंक दे दिया नीचे, अगर आपको नहीं मिला होगा तो दूसरे चैनल पर अपलोड कर दिया था इसलिए नहीं मिला होगा आपको, लिंक दे दिया हमने डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो को खत्म होते देख लेना। ध्वनि में डॉपलर इफेक्ट का कारण है, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका हस्त्रोत और प्रेक्षक की सापेक्ष गति, हस्त्रोत और प्रेक्षक की सापेक्ष गति। अगला, बर्नौली का समीकरण के संरक्षण का एक परिणाम है। बर्नौली के प्रमेय सब आपने पढ़ रखी है, सिद्धांत पढ़ रखा है, नियम भी पढ़ रखा है, तो बता दो ना। बर्नौली का समीकरण के संरक्षण का एक परिणाम है ऊर्जा, द्रव्यमान, रेखीय संवेग, कोणीय संवेग। बर्नौली का समीकरण डैश के संरक्षण का एक परिणाम है, सो इसका राइट ऑप्शन है ऊर्जा। ऊर्जा के संरक्षण का नियम का एक परिणाम है। और जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है बॉटनी जूलॉजी का, उसको वीडियो को देख लो अभी कभी।